Katha Sakhi के सभी सुनने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आइए दोस्तों सुनते हैं सुषमा मुनीन्द्र जी की लिखी कहानी, पतन। ठिठुरती ठंड और निष्ठुर निशा, परिस्थितियों से पिद्दी हुए मनोरथ और कप्तान सिंह कोहरे में लुप्तप्राय सिहरती सड़क को तेजी से नापना चाह रहे हैं। गति लटपटा रही है। रसूख वाले ने ऐसा फोड़ा कि किसी तरह बचकर या कुछ लोगों के द्वारा बचाए जाकर रसूख वाले की गिरफ्त से छूटकर प्यारेलाल को ढूंढते रहे। प्यारेलाल बाइक सहित नदारद। ऑटो करने का ख्याल न आया। कुछ दूर निकल आने पर ख्याल आया, लेकिन हाथ दिखाने पर कोई ऑटो नहीं रुका। मनोरथ के चेहरे पर जब से मस्से उपज आए हैं, खुद को प्रबल मानने लगा है। रसूख वाले ने ऐसा फोड़ा कि पहले तमाचे में पतलून गीली हो गई। गीली पतलून जैसी बांधा संभाले किसी तरह कप्तान सिंह के साथ तीसरी मंजिल के अपने फ्लैट में पहुंचा। भीतर से प्यारेलाल की डरी हुई आवाज आई, कौन है? कप्तान। प्यारेलाल ने द्वार खोल दोनों को फुर्ती से भीतर खींच लिया। कप्तान सिंह की निलंबित हुई बुद्धि घर की सुरक्षित गर्माहट में बहाल हुई। अच्छा भाग निकले। प्यारेलाल ने प्रबल अपराध बोध प्रदर्शित किया। भागा नहीं था, एक तरफ खड़ा हो गया था। जब देखा वह आदमी तुम दोनों को थाने ले जाने की धमकी दे रहा है, शायद पुलिस को कॉल भी लगाने लगा था। मैं तब भागा कि तुम दोनों को थाने जाना पड़ा। तो बाहर रहकर कुछ उपाय करूंगा। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था और मैंने अभी थोड़ी देर पहले मनोरथ तुम्हारे बाबूजी को कॉल कर दिया। पागल है, बाबूजी नहीं छोड़ेंगे। दहशत में मनोरथ ने जेब से अपना सेलफोन निकाला। लो बैटरी। शुक्रिया शिवशंकर। प्यारे लाल ने गलती स्वीकार की। मुझे लगा पुलिस तुम लोगों को नहीं छोड़ेगी। पुलिस तक बात नहीं पहुंची, लेकिन तुमने प्रचार कर दिया। कप्तान ने अपना मोबाइल फोन देखा। दस मिस्ड कॉल पापा के। मनोरथ के बाबूजी कुछ बोले? इन्फॉर्म कर मैंने सेल स्विच ऑफ कर दिया। हम लोगों को हलाल कर अपनी जान बचा लो। मनोरथ को भय ने बुरी तरह जकड़ लिया। प्यारेलाल बोला, थके हो सो जाओ, यदि नींद आएगी। नींद नहीं आ रही है। रजाई की गर्माहट भी मनोरथ के भय को कम नहीं कर पा रही है। इस वक्त घर में हड़कंप हड़बड़ी मची होगी। समाचार सुनकर अम्मा ने दम साध लिया होगा। आदत के अनुसार बाबूजी ने अम्मा को दोषी माना होगा। और भेजो मनोरथ को बाहर, बर्बाद हो गया। पुलिस इसकी चमड़ी उतार ले तो मैं शांति पाऊं। अम्मा निशब्द हुई होंगी, फिर कुछ देर बाद कुछ बोली होंगी। प्यारे लाल और कप्तान ने बर्बाद किया। मनोरथ ऐसा नहीं था। एक यही शरीफ है, बाकी सब बदमाश। अम्मा बाबूजी की जिरह देख बुला के जिया ने विद्वता दिखाई होगी।
बाबूजी, मनोरथ का फोन नहीं लग रहा है, कप्तान के पापा से बात करो। बाबूजी ने कप्तान के पापा को कॉल किया होगा। ये दो पिता मिलकर अब पता नहीं क्या करने वाले होंगे। मनोरथ भयभीत है, पर भूख भयभीत होना नहीं जानती। भोजन की हो, देह की हो, पैसे की, मान प्रतिष्ठा की, भूख बहुत बड़ा सत्य है। मनोरथ जैसे बेसुध में बुदबुदा रहा था। इतना जलील होना पड़ा, पूरा शरीर दर्द से टूट रहा है, फिर भी भूख लग रही है। प्यारे लाल का अपराध बोध बढ़ गया। आज रविवार है, टिफिन सेंटर से रात का खाना नहीं आया, घर में एक बिस्किट भी नहीं है। निष्ठुर निशा, अम्मा खाने का कितना प्रबंध करती थी। अम्मा को याद कर मनोरथ का दिल भर आया। कुछ दिन पहले तक वह सीधा कुशाग्र बुद्धि लड़का हुआ करता था। घर और स्कूल उसकी दुनिया थी। लड़कियों को सीटी मारने वाले सहपाठी हंसते, मनोरथ तुम पप्पू हो, दुनियादारी सीखो। अपनी सरलता में वह अम्मा से दुनियादारी का अर्थ पूछता। अम्मा तीन पुत्रियों के बाद जन्मे इकलौते पुत्र के केश सहलाने लगती। दुनियादारी बड़े होकर अपने आप आ जाती है। खूब पढ़ा। बारहवीं में पचासी प्रतिशत परिणाम लाकर अम्मा बाबूजी को गौरव से भर दिया। स्टूडेंट बाहर पढ़ने जा रहे हैं, प्यारेलाल और कप्तान सिंह भी, मैं भी बाहर पढ़ूंगा। अम्मा की धड़कन हलक में। मनोरथ, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती, यहीं पढ़ो। अपनी दुकान ही तो संभालनी है, कौन सा लंदन घूमना है। दुकान काका मिष्ठान भंडार। मनोरथ को अपने भीतर चीकट बनियान वाला हलवाई नजर आया। वह काका दादाजी फिर बाबूजी की तरह चीकट बनियान, स्याह पैजामा पहनकर घी तेल से बास मारती देह संभाले, धधकती आंच के सम्मुख बैठकर कड़ाही के खौलते तेल में समोसे और इमरती तल रहा है। इस छोटे शहर में तमाम रेस्टोरेंट खुल गए हैं, लेकिन कुछ बेंच और मेजों वाले काका मिष्ठान भंडार की इमरती, लौंग लत्ता, बेसन लड्डू, समोसे और खोए की काली जलेबी का स्वाद लोगों को आज भी ऐसा भाता है कि रात आठ बजे तक बाबूजी को ऐलान करना पड़ता है, समोसे खत्म। दुकान की आय से दो बड़ी पुत्रियों के अच्छे दर्जे के विवाह हुए। बुलाकी के विवाह की तैयारी है, लेकिन दुकान की चीकट स्थिति आय के आंकड़े इस कारगर तरीके से छिपाती है कि आयकर विक्रय कर विभाग को कल्पना नहीं है। आय प्रति माह एक लाख से ऊपर जाती है। अम्मा के चीकट प्रस्ताव पर मनोरथ को मानहानि जैसा फील आया था। अम्मा, मैं खुद को भट्टी और कड़ाही में नहीं झोंक सकता। बाबूजी निदान पर आए। तुम्हारे लिए शानदार रेस्टोरेंट बनवाऊंगा। मैं काका मिष्ठान भंडार संभालूंगा, तुम रेस्टोरेंट में मैनेजरी करोगे। अभी तो सिर्फ मुझे पढ़ना है, सिर्फ पढ़ना है। कस्बाई कच्चापन लेकर मनोरथ महानगर के माहौल में उतरा। घर याद आता, अम्मा बहुत याद आती। साथ आए प्यारेलाल और कप्तान सिंह को आज़ादी मनाते देखता तो हैरान हो जाता। तुम लोगों को घर वालों की याद नहीं आती?
कप्तान उसे व्यंगात्मक रूप से देख रहा है। स्पून फीडिंग कराकर तुम्हारी अम्मा ने तुम्हें पप्पू बना दिया है। अम्मा की याद में दुबरा गए हो, चलो मूवी दिखा लाता हूँ। मंगलवार को ही देखी थी। तुम क्या कर रहे हो? प्यारे लाल ने पुचकारा। एडजस्ट हो रहे हैं, तुम एडजस्ट नहीं हो पा रहे हो, लेकिन पोथन्ना पढ़ना है। रिजल्ट बिगड़ा तो बाबूजी वापस बुला लेंगे। मैं चीकट बनियान पहनकर सुबह से खोया औटता पाया जाऊंगा। प्यारे लाल ने फिर पुचकारा। रिजल्ट बनेगा तब भी खोया ही औटोगे। काका मिष्ठान भंडार तुम्हारी राह तक रहा है। मेरे कलेजे तुम पढ़ो, मैं और कप्तान थोड़ा बेवकूफ़ी करके आते हैं। तुम्हारा थोबड़ा देखकर ऊब गए हैं। मूवी देखेंगे तो तबीयत हल्की हो जाएगी। मनोरथ ने विरोध किया। तुम दोनों बिगड़ गए हो, हमें बिगड़ने दो। तुम बाबूजी के ऑर्डर को फॉलो करो। एक कप चाय भी पियो तो उसका खर्च डायरी में नोट करो। मासिक बजट और पढ़ने का टाइम टेबल बनाओ। परदेश में हो, लूटने वाले संगी साथियों से सावधान रहना। कप्तान सिंह ने बाबूजी का ऐसा अभिनय किया कि मनोरथ हंसी न रोक सका। मेरे बाबूजी को बख्श दो यार, प्यारे लाल ने ज्ञान दिया। मनोरथ, मैं ये नहीं कहता कि ये बाप लोग बैडमैन हैं, लेकिन हम लोगों को थोड़ा बहुत अपने तरीके से जीने का हक है। यदि हम मूवी देख लेते हैं तो गजब नहीं करते हैं। तुम इस तरह पप्पू बने रहोगे तो किसी दिन तुम्हारा अपहरण हो जाएगा। कप्तान गेट रेडी, वरना टिकट नहीं मिलेगी। कप्तान सिंह नई जीन्स पहनकर तैयार हो गया। मनोरथ ने तत्काल पूछा, कब खरीदी? चुराई है। कब? पिछले हफ्ते। तुम दोनों भी तो थे। मैंने ट्रायल रूम में छह सात जीन्स का ट्रायल लिया था। इस जीन्स के ऊपर अपना ट्राउजर पहना और बाकी जीन्स दुकान वाले के सामने रख दी थी कि फिटिंग नहीं जम रही है। प्यारे लाल ने प्रशंसा से देखा। मैं मोजे तौलिया चॉकलेट जैसी छोटी चीजें चुराता हूँ। कप्तान तुमने तो जीन्स चुरा ली। मनोरथ का कस्बाई कच्चापन। चोरी बुरी बात है, इसे चोरी नहीं मौज मस्ती कहते हैं। कप्तान ने इस तरह कहा मानो पदक जीतने का काम किया है। टुच्चे हो, इतने बड़े शहर में कौन जानता है कि हम इज्जतदार बाप की औलाद हैं। कभी पकड़े जाओगे तो डंडे पड़ेंगे। कप्तान की शातिर हंसी। डंडे पड़ने से नजर खुलती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस हाई होता है। डंडे खाकर लोग नेता बन जाते हैं। कोई नहीं पूछता क्या करतूत की थी जो डंडे पड़े। सुन मनोरथ, मैंने केवल जीन्स चुराई, दुकान वाला तो लाखों की टैक्स चोरी करता है। प्यारे लाल ने कप्तान के कंधे ठोके। तुम्हारे पापा की भी गवर्नमेंट शॉप है। मैंने कब कहा मेरे बापू दूध के धुले हैं? मुश्किल में मनोरथ। बहकने वाली उम्र अधिक नहीं सोचने देती। दिल और दिमाग की लड़ाई, बदलाव की जरूरत महसूस होने लगी। वस्त्र विन्यास, केश विन्यास, चाल चलन, व्यवहार आचरण, चेहरे चरित्र में बदलाव लाते हुए वह पूरी तरह बदल गया। दीपावली पर घर आया मनोरथ दूसरे लोक का वासी जान पड़ता था। चतुर चेहरा, बड़बोली बातें, चपल चाल ढाल, मशरूम कट बाल, दोनों में बालियां, चुस्त जीन्स और टी शर्ट। बुलाकी ने विकृत मुद्रा बनाई। मनोरथ, ये क्या धजा बनाए हो?
अभी रेलवे स्टेशन में इस ध्वजा का बड़ा इंप्रेशन जम गया जी। मैं प्यारे कप्तान एग्जिट से बाहर आए कि ब्रदर, ऑटो ब्रदर ऑटो कहते हुए ऑटो वाले ने घेर लिया। खजुराहो समीप होने से विदेशी ट्रेन से यहाँ उतर सड़क मार्ग से खजुराहो जाते हैं। मैंने ठेठ बघेली में समझाया, हम ब्रदर नहीं या शहर के लड़का आहेन, हुलिया से ब्रदर दिखाई दे रहा हूँ। बाबूजी भस्मीभूत हुए। मनोरथ भगवान ने भली सूरत दी है, मूछे हटाकर बालियां पहनकर लड़की लग रहे हो। बाबूजी यह लेटेस्ट है, मैं मूछे नहीं हटाना चाहता था। लड़के दादू लैंड का वासी कहकर चिढ़ाने लगे तो हटाना पड़ा। बघेलखंड में लड़के को दादू कहते हैं। फैशन पढ़ाई चौपट कर देगा। बिल्कुल नहीं, मेरे कॉलेज के लड़के एसी कार से आते हैं, महंगी गैजेट्स रखते हैं, रिजल्ट भी अच्छा लाते हैं। बकवास। अम्मा बचाव कार्य में तैनात। बाद में समझाना, बच्चा सफर से थका आया है। मैं इसका इंतजार कर रहा था, इसने उत्साह खत्म कर दिया। यह जनरेशन किसी लायक नहीं। कान नाक भौं नाभि में बाली, फटी जीन्स, मशरूम कट, कटोरा कट, जीरो कट बाल। मुझे तिरछी नज़र से मत घूरो, समझे? हुक्का पानी बंद कर दूंगा। होश में आ जाओ। पार्ट टाइम जॉब बहुत मिलते हैं, अपनी पढ़ाई का खर्च खुद उठा सकता हूँ, कहकर मनोरथ ने बाबूजी को चुप करा दिया। अम्मा ने उनका उठ गया हाथ खींचा। जवान लड़के पर हाथ चलाओगे? मैं तुम्हारी तरह इसकी मुंह देखी नहीं कर सकता, न इससे डर कर रहूंगा। बेफिक्री दिखाता हुआ मनोरथ अपने कमरे में चला गया। अम्मा ने अरज निवेदन कर बाबूजी को शीतलता प्रदान की। आजकल के लड़के उतावले होते हैं, प्रेम से समझ जाए, लेकिन मारपीट से भड़कते हैं। अखबार मैं रोज पढ़ती हूँ। लड़के लड़कियां घर से भाग रहे हैं, फांसी में झूल रहे हैं, मर्डर कर रहे हैं। अम्मा की बातों का असर हुआ या क्रोध, अपनी हद छूकर बैठ गया। थोड़ी देर बाद बाबूजी मनोरथ के कमरे में गए। वह बिस्तर पर औंधा पड़ा था। वे उसे सुनाकर बोले, बेटा मेरी बात का बुरा न मानना, सही चाल चलोगे तो भला है, वरना लोग हंसेंगे। लड़के को पढ़ने बड़े शहर भेजा, बिगड़ गया। बच्चे ना समझी करें तो माता पिता को तकलीफ होती है। हमें नहीं मालूम तुम वहाँ क्या करते हो। ईमानदारी से पढ़ोगे तो संतोष मिलेगा, मुझे भी तुम्हें भी। तुम यदि खुद के प्रति ईमानदार बन जाओगे तो गलत काम करते हुए झिझक होगी, लगेगा गलत कर खुद को धोखा दे रहे हो। बेटा बीता हुआ समय नहीं लौटता और हर काम का एक निश्चित समय होता है, उम्र होती है। तुम्हारे लिए यह समय बहुत महत्वपूर्ण है। जानता हूँ बड़ी डिग्री लेकर तुम काका मिष्ठान भंडार में बैठना पसंद नहीं करोगे। मैंने अच्छी लोकेशन में ज़मीन खरीद ली है, तुम्हारे लिए बढ़िया रेस्टोरेंट बनवाना है। बाबूजी सोच रहे थे मनोरथ कुछ बोलेगा। वह निद्रामग्न होने का अभिनय करता औंधा पड़ा रहा। बाबूजी को आग्रह करते देख उसे विचित्र किस्म की तुष्टि मिल रही थी। उसे सोता समझ उसके सिर पर हाथ फेर वे कमरे से चले गए। अम्मा ने अलग समझाया, आलीशान रेस्टोरेंट बनेगा मनोरथ। काका मिष्ठान में देसी मिठाइयाँ बनती रहेंगी। रेस्टोरेंट में पिज्जा, चाउमीन क्या क्या तो चला है आजकल। मनोरथ ऊब गया, मैं हलवाई नहीं बनूँगा। बुलाकी हँसी, छोटे थे तब कहते थे बड़ा होकर दुकान में बैठूँगा, खूब इमरती खाऊँगा। नो वे जी। इस थिएटरलेस स्मॉल टाउन में कुछ नहीं रखा। लोग एक मूवी देखने को तरस जाते हैं। कस्बे से निकलो और देखो लड़के कितना एम्बिशियस हो रहे हैं। ओवरसीज जॉब में फ्यूचर देख रहे हैं। अम्मा ओवरसीज जॉब का अर्थ नहीं समझी। तुम एक ही बेटे हो, इकलौता होने की सजा मिलेगी। अम्मा नर्वस मत करो, मेरा दोस्त चंद्रमणि सऊदी अरब चला गया, उसके पेरेंट्स ने तो नहीं रोका, लाखों कमा रहा है। बेकार बातें, बेकार बातें प्यारे और कप्तान ने सिखाई। जीना सिखाया है, वरना पप्पू बना रहता। मनोरथ ने बीस दिन बोरियत में बिताए। प्यारेलाल और कप्तान सिंह के साथ फ्लैट में कदम रखा तो लगा दिनों बाद प्राण बहुरे हैं। इस बीच तीन मूवीज रिलीज हो गई थी। रिलीजिंग डेट पर मूवी न देखें तो तीनों को अपने शरीर से कस्बाई बुआने लगती है। मनोरथ ने अपने गृह प्रवास का सार कहा, बाबूजी हुक्का पानी बंद करने की धमकी दे रहे हैं। कप्तान सिंह ने उसे दया से देखा, मेरा भी यही हाल है। मैंने कहा, पापा पेट्रोल से लेकर प्याज तक हर चीज के दाम बढ़ गए हैं, हजार दो हजार बक्स अधिक दिया करो। तो कहते हैं मूवी देखने के लिए मैं एक पाई नहीं दूंगा, पढ़ने गए हो नायक बनने नहीं। प्यारे लाल ने मनोबल न गिरने दिया। बाप लोग हमसे बड़े चालबाज हैं, न जाने कैसे जान लेते हैं कि हम बहुत मूवी देखते हैं। मनोरथ बोला, मूवी में हम बहुत पैसा बर्बाद करते हैं, टिफिन ना आए तो फाके करने पड़ेंगे। प्यारे लाल ने ब्लास्ट किया, फ्री में देखेंगे कैसे? दोनों एक साथ बोले, ब्लैक में टिकट खरीदते हुए मैंने ब्लैक करना सीख लिया है। टिकट ब्लैक करेंगे, जो एक्स्ट्रा मनी मिलेगी उससे मूवी देखेंगे, एकदम फ्री। सबसे पहले प्यारे लाल ने मैदान मारा था। आठ टिकट खरीदे थे, तीन अपने पांच एक्स्ट्रा। वो सफ़ेद शर्ट वाला आदमी जिसके साथ दो औरतें और दो बच्चे खड़े हैं उसे बेच दिए, तीन सौ कमा लिए। चालू है बे। कप्तान पराजित सा दिखा। जीनियस, डर नहीं लगा? मनोरथ सिर पिटाया सा। लोगों के पास पैसा है, फेंकते हैं, मैंने जबरदस्ती टिकट नहीं बेचे। प्यारे लाल के पुलक दोनों की प्रेरणा। पहली बार टिकट ब्लैक करते हुए मनोरथ साहस खो रहा था। टिकट नहीं मिलने से चार उदास लड़कियां एक ओर खड़ी थीं। मनोरथ समीप जाकर फुसफुसाया, गर्ल्स टिकट, बालकनी, चार चाहिए, एक्स्ट्रा कितना? टू फिफ्टी। लड़कियां आपस में मशगूल हुईं। रोज रोज मम्मी परमिशन नहीं देंगी, आने जाने में ऑटो के ढाई तीन सौ लगते हैं, आज लगेंगे।
अगले किसी दिन आते हैं तो फिर लगेंगे। आज कोचिंग मिस कर दी, रोज नहीं कर सकते। मूवी देखते हैं, ठीक तो है। ओके। अतिरिक्त दो सौ पचास रुपए। मनोरथ की मांसपेशियां मद से फूल गईं। फिर तो वह प्यारेलाल और कप्तान सिंह की तरह पेशेवर दबी आवाज में sir ticket extra, ma'am ticket कहते हुए ब्लैक करने लगा। नहीं सोचा अशुभ इसी धरा पर घटता है और लपेटे में मनुष्य ही आते हैं। ब्लैक में टिकट खरीदने वाला व्यक्ति रसूख वाला निकला। प्रति टिकट पचास रुपया अतिरिक्त दे रहा था, कप्तान सत्तर पर अड़ा था। रसूख वाले ने सहसा कप्तान सिंह की कॉलर पकड़ ली। उसके साथ खड़ी स्त्री डर गई। कॉलर छोड़ो, क्या करते हो? रसूख वाला वहशी हो रहा था। लोग लाइन में लगकर समय खराब करते हैं और पता चलता है टिकट खत्म। लड़कों ने धंधा बना लिया है, एक्स्ट्रा टिकट खरीद लेते हैं फिर ब्लैक करते हैं। कप्तान कुछ कहने लगा कि रसूख वाले ने उसे थप्पड़ मार दिया। आसपास मंडरा रहा प्यारेलाल भाग निकला। पिटते हुए कप्तान पर मनोरथ को दया आ गई। बीच बचाव करने आ गया। सर सॉरी, कप्तान चल निकल, पूरा गैंग है। रसूख वाले ने मनोरथ के गाल पर झन्नाता हुआ तमाचा मारा। मनोरथ की पतलून गीली, मजमा लग गया। थिएटर के सुरक्षा गार्ड ने रसूख वाले को शांत किया। माहौल खराब होगा सर, थिएटर की बदनामी होगी। कंट्रोल करना चाहिए ना, ब्लैक हो रहा है, बदनामी होगी ही, पुलिस को कॉल करो। मैं इन्हें देखता हूँ सर। सुरक्षा गार्ड ने दोनों को नियंत्रण में ले लिया। शो शुरू होने वाला था, लोग थिएटर के अंदर चले गए। परिसर प्राय खाली हो गया। सुरक्षा गार्ड के हाथ पैर जोड़ बार बार माफी मांगकर कप्तान और मनोरथ किसी तरह छूट सके। प्यारे लाल कहीं नहीं दिखा। सेलफोन पर कॉल किया, उसने रिसीव नहीं किया। रात है, सन्नाटा है, पीड़ा, भय, लज्जा, ग्लानि है, लेकिन मनोरथ की आंखों में नींद नहीं है। पिटता हुआ कप्तान बेबस बल्कि घिनौना लग रहा था। प्यारे लाल निकम्मे की तरह भाग आया। इन जैसा बनने की बेवकूफ़ी में मैं क्या से क्या बन गया। कौन मानेगा मैं भले घर का खूब पढ़ने वाला भला लड़का था। परीक्षा नज़दीक है, मेरा कोई पेपर तैयार नहीं है। ओह, खुद के प्रति ईमानदार बन जाओ तो गलत काम करते हुए झिझक होगी, लगेगा खुद को धोखा दे रहे हो। बेटा बीता हुआ समय नहीं लौटता और हर काम का एक निश्चित समय होता है। बाबूजी के शब्द बेतरह याद आ रहे हैं। ओह, मनोरथ ने छटपटाकर पहलू बदला, फिर बदला, फिर बदलता रहा, जैसे खुद से दूर भाग जाना चाहता हो। अभी आप सुन रहे थे सुषमा मुनीन्द्र जी की लिखी कहानी पतन।